स्वागत है आप सबका Tally Prime QNA में। दोस्तों, आज का सवाल है कि Tally Prime सॉफ्टवेयर में किसी भी लेजर में किए गए ट्रांजैक्शंस को जब हम देखने के लिए जाते हैं तो वहां पर Opening Balance को एक्सक्लूड करना चाहते हैं, यानी Opening Balance को बाहर रखना चाहते हैं या Opening Balance को वहां से हटाना चाहते हैं, तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं? और जब जरूरत पड़े तब हम लेजर ट्रांजैक्शंस देखते समय Opening Balance को इंक्लूड करना चाहते हैं, शामिल करना चाहते हैं, तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं? तो दोस्तों, इसका जवाब है हाँ, हम ऐसा कर सकते हैं। कैसे? एग्जाम्पल से समझते हैं। दोस्तों, Tally Prime सॉफ्टवेयर में किसी भी लेजर में किए गए किए गए ट्रांजैक्शंस को देखने के लिए हम डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में जाते हैं, फिर Account बुक्स में जाते हैं, इसके बाद लेजर्स में जाते हैं। लिस्ट ऑफ लेजर में हमें कई सारे लेजर्स मिलते हैं और जिस भी लेजर में किए गए ट्रांजैक्शंस को हमें देखना है उसको सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देते हैं। तो यहाँ से हमारी एक क्रिएटर पार्टी है जानकी ट्रेडर्स। मैं जानकी ट्रेडर्स के लेजर में किए गए ट्रांजैक्शंस को देखना चाहता हूँ, तो जानकी ट्रेडर्स के लेजर को मैंने सेलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। दोस्तों, हम आ गए जानकी ट्रेडर्स के लेजर में। अल्ट के साथ एफ टू प्रेस कर देते हैं और जो भी पीरियड में किए गए ट्रांजैक्शन हमें देखना है वो पीरियड हम यहाँ पर कर देते हैं। मैं यहाँ पर कर देता हूँ पूरा पीरियड। अब जानकी ट्रेडर्स के लेजर में हम देख रहे हैं तो 1 अप्रैल 2023 से लेकर 31 दिसंबर 2023 के बीच में हमने जो भी ट्रांजैक्शंस किए वो सारे के सारे ट्रांजैक्शंस हमें इस जगह पर दिखाई दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों कि एक Opening Balance के कॉलम में भी यहाँ पर तीन लाख पचपन हजार आठ सौ सत्तर रुपये दिखाई दे रहा है। इसका मतलब क्या है कि 1 अप्रैल से जो हमने पीरियड खोल रखा है, 1 अप्रैल से लेकर 31 दिसंबर, उसके बीच में जो हमने ट्रांजैक्शन किया है तो करंट टोटल में वो हमें अमाउंट हो रहा है डेबिट और क्रेडिट के कॉलम में, और साथ ही साथ क्लोजिंग बैलेंस के कॉलम में क्लोजिंग बैलेंस भी हो रहा है। लेकिन इसमें इंक्लूड है Opening Balance तीन लाख पचपन हजार आठ सौ सत्तर रुपये, यानी जो पीरियड हम ओपन किए उससे पूर्व का तीन लाख पचपन हजार आठ सौ सत्तर रुपये हमें इनको देना था, वो भी इसमें इंक्लूड हो रहा है, है ना। अब हम ये चाहते हैं कि ये हट जाए, Opening Balance यहाँ से हट जाए, जिससे हमको ये पता चले कि जिस पीरियड के अंतर्गत हम ट्रांजैक्शन देख रहे हैं उसमें टोटल हमने कितना डेबिट किया है इनके लेजर को, कितने से क्रेडिट किया है और उसका क्लोजिंग बैलेंस कितना आ रहा है। तो जब भी किसी भी लेजर के ट्रांजैक्शन को देखते समय Opening Balance आपको हटाना है तो साइड में बटन बार है, यहाँ पर आपको एक बटन मिलेगा जिस पर लिखा हुआ होगा बेसिस ऑफ वैल्यूज। तो बेसिस ऑफ वैल्यूज लिखे हुए बटन पर क्लिक कर दीजिए या कंट्रोल के साथ we press करिए कीबोर्ड से। बेसिस ऑफ वैल्यूज के लिखे हुए बटन पर जैसे ही मैंने क्लिक किया दोस्तों, हम आगे बेसिस ऑफ वैल्यूज में। यहाँ पर लिस्ट ऑफ कॉन्फ़िगरेशन में सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा Include Opening Balance, ये यहाँ पर यस है, इस वजह से इंक्लूड हो रहा था Opening Balance. अब आपको इसको एक्सक्लूड करना है, बाहर करना है, हटाना है, तो Include Opening Balance इसको आपको नो करना होगा और नो करने के लिए आपको एंटर प्रेस कर देना है। अब क्या हो गया बेसिस ऑफ वैल्यूज में, Include Opening Balance नो हो गया। अब आपको क्या करना है, एस्केप की प्रेस करना है, एक बार और एस्केप की प्रेस करना है। तो देखिए अब यहां पर क्या हुआ, Opening Balance हट गया। अब जो पीरियड हम खोले हुए हैं उस पीरियड के अंतर्गत हमें पता चल रहा है कि कितने से हमने इनके लेजर को डेबिट किया, कितने से क्रेडिट किया और क्लोजिंग बैलेंस इस पीरियड का क्या रहा। तो इस तरह से जब भी आपको जरूरत पड़े किसी भी लेजर में Opening Balance हटाना है, एक्सक्लूड करना है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है ना।
अब मैं क्या करता हूँ, फिर से हमें इंक्लूड करना है, शामिल करना है Opening Balance को, तो फिर से बेसिस ऑफ वैल्यूज के बटन पर क्लिक कर देंगे। इंक्लूड Opening Balance को यस करने के लिए एंटर प्रेस कर देंगे। तो अब इंक्लूड Opening Balance यस हो गया, एस्केप की प्रेस करेंगे, एक बार और एस्केप की प्रेस करेंगे तो हम जब चाहें तब इसको शामिल भी कर सकते हैं। अब देखिए Opening Balance यहाँ पर शामिल हो गया। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर मान के चलते हैं, अल्ट के साथ एफ टू कर देते हैं, एक अक्टूबर से लेकर और इकतीस दिसंबर का हम ट्रांजैक्शन देखना चाहते हैं जानकी ट्रेडर्स का। तो देखिए एक अक्टूबर से लेकर इकतीस दिसंबर का ट्रांजैक्शन यहाँ पर शो रहा है, लेकिन साथ ही साथ देखिए यहाँ पर इससे पूर्व का यानी एक अक्टूबर से पूर्व का Opening Balance भी शो रहा है। अब हम इसको भी यहाँ से हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं। इसके लिए फिर हम वही करेंगे, बेसिस ऑफ वैल्यू लिखे हुए बटन पर क्लिक करेंगे, इंक्लूड Opening Balance को नो करने के लिए एंटर प्रेस कर देंगे, एस्केप की प्रेस करेंगे, एक बार और एस्केप की प्रेस करेंगे। तो अब हम, हम यहाँ पर एक अक्टूबर से लेकर इकतीस दिसंबर के बीच में जो भी ट्रांजैक्शन की है वो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं। डेबिट कॉल, डेबिट के कॉलम में, क्रेडिट के कॉलम में वो अमाउंट आ रहा है और इस का जो क्लोजिंग बैलेंस है वो एक लाख सत्तावन हजार छह सौ रुपये डेबिट यहाँ पर शो रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, जब भी आपको इंक्लूड करना है या एक्सक्लूड करना है किसी भी लेजर के ट्रांजैक्शन को देखते समय, है ना, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ आज का जो सवाल था उसका जवाब आपको मिल गया होगा। धन्यवाद।